इने चोटी सी दिखती है लेकिन पूरे बंगाल में तो भाएंग कर ज्वाला मुखी है कब विस्पोट होगा कहने की कठीना मुश्किल है जी हर जगा पिस प्रकार का जुन्म है और सिरफ उन्होंने अपनी वोड़ बेंक की राख दूसरा वो कानून नियमों को पानर करने को त्याय है ये पीस की नौट के प्रुबव हो जाता है लोगों दिणोक्री चली जाती है इनको परवाण है उनको नियुक नूमगा दिए strat गरान के भी में लूग तो के नौटक पाहड़ पकले जाते मैं है टा bersy लঢ়िर तक जाते है लेकिन उनको felly नहीं की नूर्मल बना है देश के लिए संकट का विश्य है घटनाएं किसी ने किसी राज में कुछ ऐसी चिंता जाना होती है लेकिन उसको कोई सट्रीपाइब हर को दुखी होते हैं रास्ता खोते हैं यहां ऐसा नहीं है जब साइकोलोजी के लिए आप यह करोगे और तीन दसक लेपके और टीमसी एक प्रकार से 50 साल बंगाल के बरबाद हो चुके हैं जी आज कोई इंडिस्ट्री नहीं आ रहे हैं कोई नया तो सिस्टिम टेवलप नहीं हो रही है राजनिती चले जाएगी जी लोग विचारे मुसीमत में घुजारा करते रहेंगे यह इतना मेरा देश का इतना महान रा बंगाली का जो विशय था जो वहाँ पे उत्पीरन हुई थी टॉर्चर किया गया था मास रेप के ऐलिगेशन से पहली बार ये ख़बर रिपबलिक बंगला ने दिखाई थी और उसके बाद हमने करीब एक महींते तक कैंपेंड की थी नियाए के लिए मेरा सवाल आप से ह कि आपको लगता है कि संदेशखाली एक तरह से केंदरबिंदु नहीं एक प्रतीक बन गया है बंगाल की स्थिति को लेकर और इस से जोड़ा सवाल यह है कि आप विक्सित भारत की बात करते हैं इसके कांटेक्स में क्या आपको लगता है विक्सित बंगाल को आप कैसे दे तो कुछ ऐसी जगह हैं जिसमें देश की बहुत बड़ी सेवा की है कि देश का नितुरत्व किया है कि संकट की घड़ियों में से देश को बाहर निकाला है उसमें बंगाल और तमिल नारू का बहुत बड़ा योगदान है दुरुभा के साथ ये दोनों राजनितिक नेतुरत्व की विकृत मानस्विक्ता की शिकार हो चुके हैं अब बंगाल में जिस प्रकार से जिन मुद्दों को लेकर के बंगाल की मुख्यमंतरी संसद में आवाज उठाती थी जब लेप की सरकार थी आज उन्हीं मुद्दों को हम बोल रहे हैं और मम्ता जी वो कर रही हैं जो लेपवाले करते थे कउंग्रेस अब इसरान कोना करते हैं और उसमें क्राइद में ऊड़ गया है और आज जो संदेश खली चोटी सी घटना है जी चोटी सी दिखती है लेकिन पूरे बंगाल में तो भाएंकर ज्वाला मुखी है कब विस्पोर्ट होगा कहने की कठीना मुश्किल है जी हर जगा पर प्रकार का जुर्म है और सिर्फ उन्होंने अपनी वोड़ बेंग की जान रही है टीचर भर की गोटाले में लोग प्रूब हो जाता है लोगों दिनोकरी चले जाती है इनको परवां नहीं है उनको तो लगता है अदाजी देख लेंगे करोडों करोडों रुप्यों की नौटों के पहाड़ पकड़ जाते हैं पैसे गिंते गिंते मशीन ठक ज किसी ने किसी राज में कुछ ऐसी चिंता जाने गटना होती है लेकिन उसको कोई सट्रीपाइज हर कोई दुखी होते हैं रास्ता खोते हैं यहां ऐसा नहीं है जब साइकोलोजी के लिए आप यह करोगे और तीन दसक लेपके और टीमसी एक प्रकार से पचास साल बंगाल क बरबाद को शुक्त हैं आज कोई इंडेस्ट्री नहीं आ रहे हैं वहां कोई नया पर सिस्टिम टेवलप नहीं हो रही है राजनिती चले जाएगी जी लोग बिचारे मुसिबत में गुजरा करते रहेंगे यह इतना मेरा देश का इतना महान राज्य है इतना महान राज्य पी अब सब गवारें इसकी पीड़ा है जी मोधी जी राम मंदिर के मुद्धे पर मैं कई जगे थोड़ी थोड़ी बहुत रिपोर्टिंग कर ले तो अभी भी तो गया था मैं जब भी जब भी वहां पे जैश्री राम के नारे लगते हैं बीजेपी के तो कारे करता ही नह कर विपक्ष के जो अप्रोच है राम मंदिर को लेकर उन्होंने कहा कि एक पूरा एक प्रान प्रतिष्ठा एक उन्होंने कहा राजनेतिक समारो या राजनेकितिक कारे करम उन्होंने कह दिया अब भी कहते है राम मंदिर जाएंगे मगर तारीक नहीं पताएंगे उसी वही ही एक हिंदूर धर्म के लिए जो जितने हिंदू है जितने सनात्रिया आप है मैं हूं हूं हमारे लिए धर्मिक मुद्ध है राजिनितिक मुद्ध नहीं है मगर राजिनितिक मुद्ध भी बन चुका आपने कोशिश कि एंप olurs दक्षिन भारत उतर भारत सब जगे के लोगों को उनकी संस्कृति को एकजूट करने की तो आप इसको जब देख रहे हैं पॉलिटिकल इशू बन चुका है और बनाने की कोशिश होगी इसका क्या रेस्पॉंस होगा इलेक्टोरेट से मैंने पहले इन सारे जिस परकार की भा और लोगों की भलाइका काम भी करते थे रेल्वे बनाते थे क्या नहीं करते इसकाश्य और चली रहा था स्कूले खुलती थी अस्पटाल खुलते दे रेलवे चलती दी रोड बनते थे के जब देश में सहकडों हजार लोग को यह कियो अंधमान काला पानी के साजा और भो 500 साल तक राम मंदिर के लिए शायद दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ी घटना है कि एक सद्धा के लिए 500 साल तक एक समार लड़ता रहा हर व्यवस्ता से लड़ता रहा और मंदिर बना करके रहेंगे यह संगर पीड़ी घर पीड़ी यह लड़ाई चली है सच मुछ में तो यह 500 साल का इतियास सिर्फ हिंदू को नहीं दुनीया के हर समाज मुए इसपार कर सकता ह। में यह बली दान का इतियासे यह ट्यांक का इतियास यह तपस्या इप मैं आप उसको को भी अपने ही पुरवजों किया और गुनामी की जंजिरों के बीच किया है झाल झाल